हर दूसरा बच्चा sachin tendulkar बनना चाहता है, हर दूसरा बच्चा विराट कोहली बनना चाहता है, लेकिन लक मिलता है तो वो बन सकता है वो, कि मेहनत सब करते हैं वो। वीरेंद्र सहवाग ने एक बात बोली थी, जितना पैसा आ रहा है घर ले ले, गाड़ी तो नहीं चलाएगा, तीन सौ पैंसठ तो खेलता है, ड्राइवर मज़े लेने वाला है, गाड़ी नहीं लेनी है वो।
I don't feel आपने पूरी तरह से ओपन किया, that's fine.
मैं कपड़े खोल दूँगा।
<laughs> दोस्तों, जैसे जैसे टाइम बीतता जा रहा है, मुझे एक चीज़ और गहराई से समझ आ रही है कि लाइफ का कोई भी लेसन आप बहुत अच्छे से स्पोर्ट्स की दुनिया से सीख सकते हो। आज के शो में एक खिलाड़ी आए हैं जिनका नाम है suresh raina। आप इन्हें जानते होंगे, mister IPL, part of the 2011 world cup winning squad of India. आज के इस podcast में मैंने कोशिश करी इनके दिमाग के अंदर जाने की। I asked him deep questions, मैंने उनके मेंटालिटी के बारे में उन्हें पूछा और इस podcast से मैंने बहुत कुछ जाना उनके बारे में, एक वर्ल्ड क्लास एथलीट के बारे में और टफनेस यानी कि मजबूती के बारे में। दोस्तों, ये podcast मुमकिन हुआ Sahicoin की वजह से, जहां raina भाई और आपका रणवीर भाई साथ में को इन्वेस्टर्स है। Sahicoin एक ऐप है जिसकी वजह से आप क्रिप्टो के बारे में ज़्यादा सीख सकते हो, क्रिप्टो करेंसीज खरीद सकते हो और वेब थ्री की दुनिया के बारे में ज़्यादा जानकारी हासिल कर सकते हो। सो विदाउट फर्दर अडू, ये एक बहुत ही ज़्यादा इंस्पिरेशनल एपिसोड है और हम शुरुआत करेंगे इस एपिसोड की अब। Suresh Raina on the Ranveer show Hindi. TRS में मेरे करियर के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण दिन है।
<laughs>
suresh raina भाई, Absolute honour having you in front of me, that's all I want to say.
हेलो, कैसे हैं आप?
Thank you भाई।
Thank you for having me.
कैसा फील हो रहा है?
अच्छा लग रहा है और आपके कनेक्शन यूपी से हैं ही है, आपका नाम बड़ा यूनिक है वो, तो मेरा दोस्त ऋषि बता रहा था कि कि फिर मैंने आपका पेज देखा तो you been doing lot of interviews, fun है और बहुत ज़्यादा इमोशनल इंटरव्यूज़ भी हैं, बट इसमें फ़न एलिमेंट बहुत ज़्यादा है।
जी Ji.
Looking forward to do it.
We prefer not calling it interviews, क्योंकि इंटरव्यूज़ में I feel कि लोग सिर्फ सवाल पूछते हैं और सुनते नहीं हैं, पर uh, यहाँ मैं लोगों के दिमाग और दिल के अंदर घुसता हूँ और इसीलिए मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि for us, we are all cricket fans in beerbiceps, and मतलब our whole generation has seen you and your team, पर for us Suresh Raina is someone who used to bring energy to the team.
हम्म हम्म अच्छा। अच्छा, अरे वाह। हम्म हम्म hmm हम्म
मतलब अगर कोई विकेट लेता था, अगर किसी से गलती होती थी, आप जाके इससे पहले सेलिब्रेट करते थे, आप जाके पहले मोटिवेट करते थे।
हम्म हम्म हम्म।
तो आ, Do you know that people view you like that? According to you, लोग आपको किस नज़रिए से याद करते हैं?
बिल्कुल होता है वो जब आप खेलते हो देश के लिए या अपनी यूपी टीम के लिए या किसी भी आईपीएल टीम के लिए, तो एक अंदर से होता है कि you want to give everything to the team, चाहे वो एनर्जी हो, चाहे आपके जो भी आपके अंदर एक जहन में होता है चीज़ें, तो कोशिश आप यही करते हो कि परफॉर्मेंस होता है, लेकिन एक फ़न एलिमेंट बहुत ज़रूरी है स्पोर्ट्स में भी, किसी भी फील्ड में हो, तो तभी बेस्ट आता है अंदर से निकल के वो।
हम्म।
जब आप कोशिश करते हो कि नहीं आप प्रेशर में खेलते हो या कभी एक पूरा आप टीम को रिप्रेजेंट करो, बट मेरा हमेशा एंजॉयमेंट वाला रूटीन रहा है वो।
हम्म।
फन ग्राउंड पे या विकेट कोई ले रहा है सेलिब्रेशन, तो वो लाइट रखता है, तो प्रेशर ऑफ होता है वो।
हम्म।
तो it's very important to enjoy yourself, फिर आप बेस्ट देते हो ग्राउंड पे, वही मुझे अच्छा लगता था करना।
हम्म। हम्म। वो आपसे अभी भी फील हो रहा है वो <laughs> एंजॉयमेंट वाली एनर्जी।
<laughs>
पर आप आपके पूरे cricket करियर में अकॉर्डिंग टू यू आपका सबसे बेस्ट और सबसे डिफिकल्ट दिन कौन से थे?
पता नहीं था कि देश के लिए खेलेंगे नहीं, अंडर 14, अंडर 16, अंडर 19 यूपी के लिए खेले, ranji trophy जीते, फिर मैं कैप्टन था यूपी का, सैयद अ, शैयद अली मुश्ताक अली ट्रॉफी जीते, फिर मैं गुजरात लायंस का कैप्टन बना।
हम्म।
तो I would say कि जब इंडिया का एक पड़ाव हो रहा था खेलने का, फिर आपको डोमेस्टिक में बड़ा रन बनाना पड़ता था वो, तो वो फेज़ थोड़ा अलग था क्योंकि पता नहीं था, कमिंग फ्रॉम स्मॉलर स्टेट, छोटे से शहर से, और इतना पैसा नहीं था घर में क्योंकि आप दिल्ली में किसी अकेडमी में पैसा तो दस हज़ार रुपये आप दोगे मंथली, दस हज़ार पापा की तनख्वाह थी, पांच भाई थे, एक बहन थी।
हम्म।
तो मुझे लगा कि स्पोर्ट्स कैरियर है बट मुझे एजुकेशन भी करनी है वो। तो मैं लखनऊ यूनिवर्सिटी से मैंने तालीम हासिल करी, मैंने ग्रेजुएशन किया वहाँ से, स्पोर्ट्स कॉलेज था हमारा गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज लखनऊ।
हम्म।
तो खेल का था वो शौक़, मतलब ऐसा नहीं था कि मैं खेलूँ गली मोहल्ले में जैसे हर प्लेयर खेलता है वो, बट एक अंदर से ये था कि एक दिन देश के लिए खेलना है वो।
फॉर मी मेरी पहली मेमोरी आपको लेके, आपने एक स्टार स्पोर्ट्स का शो किया था जहां आप, हाँ शायद स्मैश, आप बॉलिंग के लिए गए थे और, और फिर आई थिंक आई थिंक वो आपका पहला इंटरव्यू था
स्मैश ऐसी, हाँ हाँ हाँ, बॉलिंग एली में गए थे, हाँ, स्टार स्पोर्ट्स, स्टार स्पोर्ट्स पे, हाँ पहला किया था हमने, हाँ हाँ हाँ।
और आप शायद 18 इयर्स के थे और मैं मैं वो देख रहा था and I remember the interview asking you कि आपको कैसा फील हो रहा है और आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गए, वो मुझे याद है।
hmm hmm हम्म,
Even I I think I was what maybe 9 years old, 10 years old when I saw it, but हाँ वो याद है, वो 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 दिन कैसे थे?
हाँ। <laughs> हाँ, काफ़ी तेरह चौदह साल पहले होगा शायद वो। हाँ। नहीं, एक इनिशिएटिव हुआ था शायद, काफ़ी सारे प्लेयर इंटरव्यू कर रहे थे वो, तो काफ़ी सारे फैंस बुलाए थे, काफ़ी यूपी से भी थे, काफ़ी चेन्नई से थे वो, बॉम्बे से भी थे वो। तो सवाल जवाब चल रहे थे वो, ऐसे ही बच्चे उनको देखते थे, तो मुझे अपना वो याद आ गई जब मैं हॉस्टल में था, सचिन को देखते थे। मेरी एयर इंडिया में जॉब है, स्कॉलरशिप मिला था, बॉम्बे में काफ़ी cricket खेला हूँ, तो वहाँ पे स्कॉलरशिप मिलता था मुझे दस हज़ार रुपये, तो मैं काफ़ी, मेरे लिए आज होंगे दस करोड़ रुपये, उस टाइम पे इतने पैसे नहीं थे वो।
हम्म।
एक छोटे शहर के बच्चों को देखते हैं, फिर एक सबका ड्रीम होता है, चाहे अपना स्कूल रिप्रेजेंट करो या अपने स्कूल के मॉनिटर हो या कुछ भी ऐसे, तो मुझे लगा वो छोटा सा माहौल था वो मेरे लिए बड़ा ज़रूरी था।
हम्म।
और
उस suresh raina और आज के suresh raina में फ़र्क क्या है मेंटली?
हैं दोनों सेम ही, mentally I would say I am very relaxed now, I am I am good father around looking after my family, more responsible as a as a as a parent, but still fun है बच्चों के साथ, इंजॉयमेंट है, but I I would say कि still I have lot to lot to achieve as a person. तो चल रहा है, मेहनत कर रहे हैं, देखते हैं क्या होगा।
ये मैं आपसे पूछना चाहूँगा, ये मैंने ब्रेटली से भी पूछा और ग्लेन मैकग्रा से भी पूछा था, क्योंकि दोनों फास्ट बॉलर्स हैं, तो दोनों ऑब्वियसली इनहेरेंटली अग्रेसिव होते हैं।
हम्म।
आई फील कि हर कोई स्पोर्ट्स पर्सन अग्रेसिव होता है in any sport in a very positive way, मतलब घमंडी नहीं, जस्ट अग्रेसिव, अग्रेशन होती है अंदर।
हम्म। hmm. हम्म।
तो जब आप एक्टिवली अपना करियर स्टार्ट कर रहे हो, I feel कि अग्रेशन ऑब्वियसली थोड़ी ज़्यादा होती है एज की वजह से या जो भी, and as you go forward आप वो अग्रेशन अपने स्पोर्ट में डाल देते हो। पर I feel कि after your after you hit age thirty वो अग्रेशन का नेचर थोड़ा सा बदल जाता है। क्या आपको ये लगता है कि आपके अंदर अभी भी वही स्पोर्ट्स पर्सन वाली अग्रेशन है या वो बदल चुकी है?
वो चेंज हो जाती है जब आपकी शादी हुई है, बच्चे हैं तो चेंज हो जाता है वो कि बच्चे आते हैं, आप फिर अपना उनके अंदर वो ढूंढते हो।
नहीं, कर, करना चाहता हूँ।
दोस्त हैं, बड़े काम दोस्त हैं मेरे वो, कि मेरा क्रिकेटिंग बैकग्राउंड अलग है, मेरे जो दूसरे दोस्त हैं बिल्कुल अलग है, तो मैं cricket की बात नहीं करता घर आके वो।
हम्म, आप सोचते हो cricket के बाद?
जैसे आप खेलते हो, पहले खेलता था, सोचता था बिल्कुल, अभी भी जैसे जब अभी कमेंट्री कर रहे हैं, एक नया फेस है, काफ़ी नॉलेज है खे-, खेल के बारे में, तो जितना I can pass out to you know society बच्चों को, क्योंकि अभी बच्चों को सीधा आईपीएल खेलना है या फिर कंट्री के लिए नहीं खेलना है।
हम्म।
तो मैंने स्टार्ट किया ग्रास रूट से, पहले मैं अपने डिस्ट्रिक्ट को मैंने रिप्रेजेंट किया, फिर मैंने अपने स्टेट को रिप्रेजेंट किया, फिर मैंने अपने ranji trophy को रिप्रेजेंट किया, फिर मैंने अपने ऑफिस की टीम को रिप्रेजेंट किया, तब जाके मुझे आईपीएल का कॉन्ट्रैक्ट मिला है। शॉर्टकट नहीं है वो, आप एक, एक बार टीम में आ जाओगे, परफॉर्मेंस नहीं करोगे तो वो <clears throat> आपको नहीं लेंगे वो।
हम्म। हम्म।
तो जो आपका बेसिक्स है वो राइट होना बहुत ज़रूरी है। तो मतलब जब आप ए से स्टार्ट करोगे जेड तक जाना है वो, ये नहीं कि डी से स्टार्ट करोगे फिर एक्स तक ही ख़त्म हो जाए वो।
हम्म। हम्म।
<clears throat> तो मुझे लगता है कि वो इम्पोर्टेंट है वो समझना खेल का, कि जर्नी बड़ी अलग है वो, कि मैं 98 से 96, 98 से था बोर्डिंग स्कूल में वो। जो आपने सवाल पूछा कि एग्रेशन होता था, लेकिन इतनी रैगिंग हुई है हॉस्टल कॉलेजेस में वो, तो गुस्सा अंदर ही रह गई, लेकिन मैंने खेल में निकाला है वो।
हम्म। <laughs>
आप एक्स्ट्रा रनिंग कर लो या एक्स्ट्रा जिम कर लो या आप ग्राउंड पे प्रैक्टिस ज़्यादा करो, तो मेरा गुस्सा वहाँ निकला है।
हम्म। हम्म।
जब मैं स्विच ऑन किया स्पोर्ट्स में तो फिर खेल में ही वो कॉन्सेंट्रेशन और I would say कि, uh, more of a enjoyment sort of a, uh, एक अप्रोच रही है वो।
मतलब there is something in you that allowed you to represent India over other people, maybe higher level of definitely luck factor हो सकता है, but at the end of the day आपकी मेहनत है, आपके फोकस लेवल है।
hmm. hmm. हम्म। नहीं, मैं, मैं मानता हूँ लक बहुत इंपॉर्टेंट है वो, मेहनत सब करते हैं वो।
पर फोकस
फोकस तो आ जाता है जब आप मेहनत करते हो तो, मेहनत नहीं करोगे तो फोकस नहीं होगा, फोकस होगा तभी मेहनत होगी। लेकिन लक इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर दूसरा बच्चा sachin tendulkar बनना चाहता है, हर दूसरा बच्चा विराट कोहली बनना चाहता है, लेकिन लक मिलता है तो वो बन सकता है वो, कि मेहनत सब करते हैं वो, क्योंकि एक चीज़ होती है आपको पता चल जाता है कि ये होने वाला है, वो मेरे साथ हुआ है काफ़ी टाइम। तो मैं खेलते हुए बहुत सारे टाइम ऐसे कि सुबह उठे आज मेरी हेडलाइन आने वाली है, हुए वो कि प्रिपेयर रहते हो आप।
कभी खेलते हुए हुआ? हम्म।
तो मुझे लगता है ब्लेसिंग ऊपर वाले की बहुत ज़रूरी है वो, और लक से इसलिए मिलता है क्योंकि दुआओं का खेल है ये, क्योंकि एक बॉल मिलनी है उसमें आप आउट हो जाते हो, फिर आपको प्रेशर में रन बनाना, कभी कभी ऐसी स्टेज आई है जब इंडिया को ज़रूरत है आपकी मिडल ऑर्डर में, और मैं बड़ा बेबाक खिलाड़ी था, मिली वो पहली बॉल से स्टार्ट कर दिया वो, तो उसमें लक चाहिए वो।
That's what we loved about you.
एक बार लगने लगा तो जब आपकी अप्रोच अच्छी है, स्ट्रेंथ अच्छी है आपके अंदर, वो ताकत है देश के बारे में सोच के या वैसे तो मुझे लगता है फिर ऊपर वाला भी सपोर्ट करता चल जाता है आपको।
हम्म, ये आपने किस एज पर रियलाइज़ किया ये सब? क्योंकि ये बहुत मैच्योर बात है।
वो आता रहा धीरे, जितना जितना मैं खेलता गया, जितना प्रैक्टिस करता रहा, उस हिसाब से मुझे वो फील होता गया वो। क्योंकि कभी-कभी आप खेलते हो, मेरा फेल्योर भी बहुत रहे हैं, मैंने सक्सेस से ज़्यादा फेल्योर से सीखा है। मेरे दो नी ऑपरेशन हुए हैं, मेरे दो कॉलर बोन टूटी है, मेरी फिंगर टूटी हुई है, मेरा इक्लीस टूटा हुआ है, मेरा काफ गया हुआ है। तो फिर उसके बाद चोट लगने के बाद वापस जाते हो तो रिहैब में बड़ी ताकत चाहिए आपको, कि पीछे सारे लोग लगे हुए हैं खेलने के लिए, प्रेशर, पैसा इतना होता नहीं था, इतना मेडिकल फैसिलिटीज़ नहीं थी। तो मुझे लगता है कि उस टाइम पे आपको अपने को रिबिल्ड करना होता है। और उस टाइम पे आपके दोस्त, स्पेशली मेरी फैमिली ने बड़ा सपोर्ट किया वो, कि पहले का टांग पे खड़े होना ज़रूरी है, एक बार खड़े हो गए फिर मंजिल आसान है वो।
हम्म। हम्म। तो एट एट this as जब आप अपने cricket करियर को पूरा स्कैन करते हो, आपके कोई ऐसे लर्निंग्स है जो आप अभी भी लाइफ में अप्लाई कर रहे हो या जिसकी वजह से आपका आपकी मेंटल स्ट्रेंथ बिल्ड हुई है?
नहीं बिल्कुल, आपने अच्छा सवाल ही पूछा, क्योंकि इतने पैसे नहीं थे, घर लेना था मुझे गाज़ियाबाद में, मेरे चोट लगी उस टाइम पे, लोन लिया था मैंने वो। It's very personal, but लोगों को पता चलना चाहिए कि जो गरीब बच्चा आता है कि उसको कैसे लुक आफ्टर करना है अपना बॉडी को। पैसे कितने होते थे, तो आप घर खरीद रहे हो, पैसे नहीं, चोट लगी, फिर आपको कुछ नहीं है, ना इंडोर्समेंट है, ना आपका आईपीएल कॉन्ट्रैक्ट है, ना आपको इंडियन टीम से पैसे है, ना डोमेस्टिक है, तो आपको रिहैब में पैसे का, आपको बेस्ट डॉक्टर से मिलना है। तो वो मुझे था कि लाइफ में सब कुछ परमानेंट नहीं है, जो आप प्रेजेंट में रह के सोच सकते हो, जो एक खुशी है वो इन्जॉय करना बहुत ज़रूरी है। जो कल होगा वो तो आएगा ही, वो डिफरेंस नहीं होना चाहिए। मतलब मुझे ऐसा लगता है कि जस्ट इंजॉय करो, लाइफ बड़ी सिंपल है, पता नहीं कल क्या होगा। क्योंकि टू एंड हाफ ईयर्स में आपने देखा जो पेंडिंग में we have lost so many of our friends. मेरे घर में भी डेथ हुई, my father just passed away. तो चीज़ें ऐसी होती हैं वो, तो वैल्यू पता चल जाती है वो लाइफ की कि ये परमानेंट नहीं है, वो जो आपके पास है उसको चेरिश करो फॉर एवर, और जितना गिव it back कर सकते हो लोगों को, जितना हेल्प कर सकते हो, नहीं भी हो तो कोशिश करनी चाहिए, चाहे किसी भी तरह की हेल्प हो, बहुत ज़रूरी हो।
सब इंडियन क्रिकेटर्स ऐसे होते हैं, like they think about
काफ़ी होंगे बिल्कुल, होने भी चाहिए, होते हैं, सारे लोग हैं वो सबका।
स्पिरिचुअल बन जाते हैं,
नहीं स्पिरिचुअल नहीं हूँ मैं, <laughs> मतलब I am just saying कि एक, एक लाइफ का एक प्रैक्टिकल मैंने सीखा है वो कि कैसे नज़रिया बदल जाता है बिल्कुल।
नज़रिया बदल जाता है। शोहरत और पैसों की वजह से नज़रिया कैसे बदल जाता है, स्पेशली cricket में जब कम उम्र में शोहरत और पैसे मिलते हैं।
नहीं मेरे पापा संभालते सब, मुझे पैसे का पता ही नहीं था।
नहीं, सिर्फ आप नहीं, जो आपने ऑब्जर्व किया है वो भी।
नहीं डिफरेंट लाइफ में रहते हैं ना सारा, आप सीखते हो, ट्रेन से आप बस से जाते हो, बस से फिर आप फ्लाइट से जाते हो आप, तो ऑटोमेटिक लाइफ में चेंज आता रहता है वो। जो घंटे आप पंद्रह घंटे में जाते थे अब ये घंटे में पहुँच जाते हो, टाइम भी बचता है, लेकिन चौदह घंटे फिर क्या करते हो आप? ये सोचते हो कि कैसे मैं उसको स्टडी में यूटिलाइज़ करूँ, कैसे मैं उसको अपनी प्रैक्टिस में यूटिलाइज़ करूँ, कैसे मैं जिम में यूटिलाइज़ करूँ। टाइम बचता है तो खाली टाइम में आपको फिर कुछ ना कुछ करना पड़ता है रूटीन में आने के लिए।
तो नज़रिया बदलता है क्योंकि एक्सपेक्टेशन बदलती है जब आप देश को रिप्रेजेंट करते हो, सबको लगता है क्रिकेटर है, इसको ये मिलता है, लेकिन जो पीछे का हार्ड वर्क है ना, लोगों को पता नहीं होता, वो सभी की लाइफ में अलग हो जाता है वो।
वो पीछे के हार्डवर्क के बारे में बताइए, जो जो लोगों को नहीं पता ना क्रिकेटर की ज़िंदगी के बारे में। लोग बहुत ओपिनियंस थ्रो करते हैं क्रिकेटर्स।
वो सोशल मीडिया ऐसा हो गया तो करेंगे वो।
नहीं मतलब सोशल मीडिया के बगैर भी लोगों के बहुत ओपिनियंस होते थे सोशल मीडिया के पहले भी।
<laughs>
तो
नहीं, पहले उस टाइम जब हम खेले तब नहीं थे, तो अभी वो ऐसी जैसे कन्वर्सेशन चल रही है ना, ऐसे होता था वो। अब मैसेजिंग पे होता है वो, मैसेजिंग का जो एक कम्युनिकेशन है वो वैसा नहीं है जो ऐसे होता है वो। जैसे आप मुझसे बात कर रहे हो तो मुझे पता है कि आप आंखों से देख के या जज्बात समझ सकते हो।
आप
मैसेजिंग में आप, मैं बैठा हूँ मालदीव में, आप बैठे हो बॉम्बे में, है ब्रो व्हाट्सअप, तो वो फील नहीं है।
नहीं पर
अभी मैं यहाँ पूछूंगा तो आपको फील पता चल जाएगी। तो उस टाइम कम्युनिकेशन अलग होता था, मुझे ऐसा लगता है वो।
आप मुझे मैं ऑनेस्टली आपसे एक बात कहूँ, काफ़ी ज़्यादा इंटेंस लग रहा है आपसे बात करके।
हम्म। अच्छा, <laughs> अरे वाह, तो मेरे लिए कॉम्प्लीमेंट है ये।
हाँ, क्योंकि मैं 300 podcast कर चुका हूँ, बहुत
<laughs> And you are asking me nice question, जो कभी ये इसीलिए आपका जो ब्रॉडकास्टिंग है ये, ये इंटरव्यू जैसा नहीं है जो आपने पहले बोला हो।
uh,
It's more of a I would say कि लाइफ जैसे आप दोस्त के साथ बैठे हैं किसी बार में या just having a normal conversation.
मैंने आपकी बहुत बैटिंग देखी है <laughs> तो ऑनेस्टली मुझे बहुत खुद के लिए भी I am feeling very nice कि यार I my career reach a point जहाँ मैं आपसे बात कर सकता हूँ।
<laughs> हम्म। हम्म।
तो it's a big day for me, but at the same time आपसे बात करके ना मैं अभी तक आइस ब्रेक करने की कोशिश कर रहा हूँ। I feel कि आइस ब्रेक हुई नहीं, हो जाएगी थोड़ी देर में। बट raina भाई, honestly I want to also ask you about that. वो जो एक क्रिकेटर की बैक एंड वाली लाइफ रहती है, मतलब जो ड्रेसिंग रूम में बातें होती है, जो आपके कोच के साथ बातें होती है, I am sure the audience doesn't have perspective on those things.
हम्म। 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 hmm.
तो होता क्या है इंडियन ड्रेसिंग रूम में, होता क्या है एक इंडियन क्रिकेटर के दिमाग के अंदर, क्या होता है? प्रेशर फील होता है, क्योंकि बाहर की दुनिया ये कहती है कि cricket is a very ruthless world, बहुत इंटेंस दुनिया होती है।
हम्म।
पर जब आप उस दुनिया में कम्पीट कर रहे हो तब आपके मन के अंदर होता क्या है?
कोच का काम है कोचिंग करना, जो मेरा नेचुरल है। जैसा आप कोच बोलेगा राइट चीज़ें बताएगा, प्रोसेस होता है किसी भी खेल का, किसी भी मैच से पहले एक, एक अलग तरह का रूटीन होता है वो, क्योंकि कोच आपको बता सकता है कि आपको ये करना है, लेकिन अंदर जाके आपको प्रेशर फील करना है। जितना आप नेचुरली रहोगे, जितना आप फोकस रहोगे, आप हमेशा बेस्ट डिलीवर करोगे। वही मैंने किया है वो। I had the best coach, चाहे वो ग्रेग चैपल हो, चाहे वो डंकन फ्लेचर हो, चाहे वो गैरी कर्स्टन हो, चाहे वो रवि शास्त्री हो, चाहे वो फ्लेमिंग हो, चाहे वो ज्ञानेंद्र पांडे हो, यूपी के हमारे कोच। तो हर कोच का एक अलग नज़रिया है, लेकिन प्लेयर का गेम सेम है वो।
आप मेंटल स्ट्रेंथ पे कैसे काम करते थे?
देसी हैं, यूपी से हैं, तो पहले से स्ट्रांग है, <laughs> वो टेंशन नहीं है वो कि ऐसी जगह से निकले हैं, ऐसी चीज़ें देख रखी हैं, ये तो बहुत अच्छा बेटर हो गया अभी वो।
<laughs>
यहाँ तो ट्यूनिंग करनी है बस, वो एफएम का वो चेंज करना है वो।
कैसे करते थे?
नहीं, रैगिंग हुई, हॉस्टल में गए, छोटे थे, पता नहीं था, दिल्ली से गाजियाबाद कभी नहीं आए थे ना, गाजियाबाद दिल्ली गए थे कभी, सीधा लखनऊ फेंक दिया वो खेल में वो। और फिर तो पक जाता है बंदा वो।
मतलब खुद हो गई मेंटल स्ट्रेंथ।
वो आग, आग कोयले में जब तपता है ना बॉडी, तो बरसात में और, और ठंड में उस, बड़ा मज़ा आता है उसका।
हम्म, वाह।
<laughs>
<laughs> नहीं, नाइस नाइस। पर ओके, आपके जो आपका जो इनिशियल करियर था मुझे वो भी बहुत याद है। वो हांगकांग के अगेंस्ट सीरीज याद है मुझे।
हाँ, हम पाकिस्तान में खेले थे, वो एशिया कप हुआ था, पहला सौ था शायद मेरा वो।
हाँ हाँ, आई थिंक कोई ट्राई सीरीज थी if I am not mistaken, या चार टीम थी।
इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, हांगकांग, हाँ एशिया कप था वो 2008 में।
हांगकांग। हम्म, और अ, आपने काफ़ी अच्छे से प्ले किया उस सीरीज में, मुझे वो भी याद है। बट आई रिमेंबर कि उस सीरीज में आपके अंदर कोई स्विच हो गई।
हाँ।
I at least it felt like that.
नहीं, आईपीएल हुआ था उस टाइम 2008 में और मैं अच्छा बैटिंग कर रहा था वो, क्यों 2007 में हम लोग world cup जीते थे 2020, फिर आईपीएल आया तो एक छक्के मारने का कला पता चल गया था वो।
हम्म।
डरते नहीं थे, इतने मस्कुलर नहीं है बट टाइम से खेलते थे वो, टाइमिंग करते थे वो।
हम्म।
फिर जैसे ही उधर आया तो फिर एशिया कप था वो, फिर पाकिस्तान के मैंने बनाया था, बांग्लादेश के सौ बनाया था, हांगकांग के सौ बनाया था।
हम्म।
तो वो फिर नीचे पाँच, पाँच नंबर, चार नंबर यूपा, पाँच नंबर धोनी भाई, फिर मैं ऐसे करके वो हमारा सेट हो गया था 2008 से ही वो। वो लोग पहले से ही खेल रहे थे वो, तो वो आ जाता है फिर।
हम्म। आपके अकॉर्डिंग वो टीम world cup कैसे जीती?
नहीं, हमने उस टाइम से प्रिपरेशन कर रखी थी हम लोगों ने। आप देखिए 2009 में हम न्यूजीलैंड में जीते, 2008 में हम श्रीलंका में जीते, हम कभी जीते नहीं थे उधर। 2010 में मेरा टेस्ट डेब्यू हुआ, मैंने 100 बनाया था, फिर श्रीलंका में वनडे सीरीज जीते। फिर 2011 में मैं कैप्टन था 2010 में वो, तो गैरी ने ये बोल रखा था समझो आप world cup की तैयारी करो, हो भी रही थी 2 साल से वो, ऊपर से लेके सारे के सारे नीचे एकदम सारे के सारे अलग ही प्लेयर थे वो, सब में एबिलिटी अलग थी, एक अलग जज्बा था वो, तो इसलिए <clears throat>
हम्म। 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 पर उस टीम उस टीम का एक्स फैक्टर क्या था?
यूनिटी बहुत ज़्यादा थी और एक दूसरी केयर बहुत ज़्यादा थी। सब एक में एम में जा रहे थे कि सब सोच रहे थे सचिन के लिए world cup जीतना है, लास्ट world cup हो सकता है पाजी का वो। सब सोच रहे थे कि नहीं एक टीम अलग है, जैसे 1983 में world cup आया उसका काफ़ी गैप हो गया था, सचिन को ही world cup नहीं मिला था।
हम्म।
आप देखोगे I think almost he played 5 world cups, तो छठे world cup में ही आया वो 2011 में।
हम्म।
तो ही use to involve in every meetings, और कोच भी जो हमारे गैरी थे, he was making sure everything is comfortable around players, dug out और ड्रेसिंग रूम और more of a team meeting जो होती थी, बड़ा कैजुअल था वो, पर स्विच ऑन होता था फिर गेम ऑन था।
हम्म।
फिर धोनी भाई is the captain, he was very always cool and conducting each and every meeting in a manner where we are all are comfortable, yourself, me and every other players.
हम्म।
तो अलग था वो, मज़ा आता था वो।
हम्म। वो शायद is that your favourite phase of your career?
अच्छा था वो, क्योंकि उस टाइम पे टेक ऑफ ही था वो। world cup जीते जब मैं आई थिंक बाईस तेईस साल, तेईस साल का था वो, और पाजी 6 world cup के बाद पहला world cup, मुझे पहले world cup में वो विक्ट्री मिल गई, तो यू कैन फील कि वो एहसास कैसा होगा वो, वो पूरा देश और 28 साल के बाद जीते थे वो। तो वहाँ से टेक ऑफ हुआ, फिर 2012 जीते, 13, 14, 15, 16, 17। तो world cup मुझे लगता है कहीं ना कहीं वो एक टीम की एक बड़ी इंपॉर्टेंट जीत थी as far as Indian cricket is concern.
मेरा अंदर का टीनेजर बहुत खुश है <laughs> and I am very grateful to Sahicoin. Sahicoin ने ये एनेबल किया है podcast.
हम्म, नहीं बिल्कुल, और Sahicoin I think I have invested some money in that, और they do have a nice initiative around the globe. They been working really hard. तो लिटिल बिट एंटरप्रेन्योरशिप भी इंपॉर्टेंट है। I am also doing something around kids, बच्चों का, माते का भी कर रहे हैं।
हाँ हाँ।
My wife is doing really well. बस Sahicoin मुझे लगा कि स्टार्टअप बिजनेस भी ज़रूरी है, जब पैसा है कहीं ना कहीं तो लगाना पड़ेगा वो।
हम्म। बहुत सारे क्रिकेटर्स मतलब एंटरप्रेन्योरशिप में चले जाते हैं, स्टार्टअप्स में चले जाते हैं, ये मैंने नोटिस किया है।
दे नहीं करना चाहिए बिल्कुल, इट्स अवेयरनेस है। और Sahicoin, I know them personally, they do have a very good team, very professional, क्योंकि वो एक ज़रूरी है स्टार्टअप बिजनेस में आपको जानना चाहिए मार्केटिंग कैसे चल रही है और कैसे पैसे इन्वेस्ट हो रहे हैं। जब पैसा है तो लगाना पड़ता है आपको, you need to know the value. तो this is my first time I am doing something in startup, but I feel there this is the main platform to do such thing because they do have a very good team और we are getting lot of good positive feedback.
हम्म।
So मुझे लगता है अच्छा है।
हम्म। Raina भाई, अ, मैं अलग-अलग स्पोर्ट्स को भी फॉलो करता हूँ, तो I don't know अगर आप एनबीए को फॉलो करते हो, बास्केटबॉल।
मैं बास्केटबॉल ही खेलता था cricket से पहले, गाज़ियाबाद में बास्केटबॉल खेलता था मैं।
ओह, <laughs> आप देखते हो अभी?
हाँ, अभी नहीं, जैसे मैं कभी हॉलैंड जाता हूँ या टीवी पे कभी हुआ, नील ओब्रायन, दो चार प्लेयर हैं जो कभी-कभी देखते हैं, बट इट्स मज़ेदार है वो।
आप ओके। तो बास्केटबॉल में एक, अ, अभी अभी वो ट्रेंड थोड़ी कम हो चुकी है, बट कहा जाता है कि वहाँ के एथलीट्स बहुत हाईली पेड होते हैं and many of them become bankrupt after their careers, क्योंकि पर्सनल फाइनेंस की स्किल्स I feel America में इतनी ज़्यादा भी नहीं है, स्पेशली एथलीट्स की कम्युनिटी में।
हम्म। अच्छा। हम्म। ओह।
तो अभी एनबीए ने एक, अ, क्या बोलते हैं, एक डिपार्टमेंट सेटअप किया है just to train athletes in personal finance.
hmm. अरे वाह।
बट ऐसी स्टोरीज हमें इंडियन क्रिकेटर्स के बारे में सुनाई नहीं देती। I feel कि मोस्टली इंडियन क्रिकेटर्स पैसों को अच्छे से मैनेज कर रहे हैं।
हम्म।
That's my, am I correct in saying that?
बिल्कुल। और आफ्टर हैविंग आईपीएल, because पहले इतना पैसा नहीं था, you get lot of money, but उसका माइनस भी है because my dad used to handle out the money.
Hmm.
Now I have someone, lawyer is there और आपका सीए है, then you have जो आपके जो फाइनेंस संभालते हैं। My wife is a banker, she knows the best.
पैसों की वजह से डिस्ट्रैक्शन होती है कोई प्लेयर्स को?
सबका पर्सनल है, किसी क्या इंपॉर्टेंस है वो। काफ़ी अभी यंग टाइम भी चेंज हो रहा है एक तरीके से, किसी को अलग अलग शौक है सबके, किसी को गाड़ी चाहिए। पर मुझे वीरेंद्र सहवाग ने एक बात बोली थी, जितना पैसा आ रहा है घर ले ले, गाड़ी तो नहीं चलाएगा, तीन सौ पैंसठ दिन तो खेलता है, ड्राइवर मज़े लेने वाला है, गाड़ी नहीं लेनी है वो। तो मैंने घर लिया फैमिली के लिए, अपने लिए, बच्चों के लिए। तो उस टाइम पे मुझे वो एडवाइस बड़ी पसंद आई। उस टाइम मेरे पापा ही संभालते थे, मैंने पापा को बोल के अरे बिल्कुल सही बोल रहे हैं वीरू भाई, कि वो भी ऐसी जगह से आए हैं, हम लोग बड़े वैसे थे सब, जैसे आप डिस्कस करो ऐसे सचिन भी पूछता था क्या कर रहे हो, राहुल भाई बहुत बात करते थे और वीरू भाई ने ऐसे बोला वो।
हम्म।
फिर मैं उस टाइम पे पीक में भी था as far as money is concern और खेल का भी हो। तो फिर मैंने पापा को बोला घर लेते हैं पहले, गाड़ी नहीं चाहिए। फिर मैंने गाड़ी भी ली, ऐसा नहीं, वो भी शौक था मेरा, बट बाद में रियलाइज़ हुआ कि ये वेस्ट ऑफ मनी है, क्योंकि मैं बाहर रहता हूँ, गाड़ी की इतनी इंश्योरेंस है, इतना क्लीनिंग है, इतना इंजन ऑयल, ये वो यूपी वाली में
हम्म। <laughs>
तो मैंने घर ले लिया जाए पहले, ये घर ही काम आएगा, चार दीवारें बहुत इंपॉर्टेंट।
हम्म, आप क्रिप्टो में इन्वेस्ट करते हो अभी?
मैंने किया है ये Sahicoin में और it's feels like they are doing pretty well और I had a discussion with them earlier in my office, so अच्छा है वो।
ओके। हम्म। भाई जितना भी आपने पर्सनल फाइनेंस के बारे में समझा, I feel कि आपको थोड़ी सी मेंटरिंग मिल गई थी rahul dravid से, सचिन पाजी से।
हम्म। हम्म।
Am I right in saying that?
बिल्कुल।
But I am sure कि सिर्फ पैसों को लेके मेंटरिंग नहीं मिली थी। I am not asking about batting mentoring, वो I am sure कि आपको मिली थी, उनसे टेक्निकल इनपुट्स मिले होंगे बैटिंग को लेके।
hmm. hmm. हम्म।
बट वो जो मेंटालिटी की बातें करी या मेंटल स्ट्रेंथ की बातें करी, उस जनरेशन की जो हमारे, हमारी एक सुपर टीम होती थी, वी वी एस लक्ष्मण, द्राविड़, तेंदुलकर, गांगुली, आ, उन्होंने आपके क्रिकेटर, क्रिकेटर्स की जनरेशन को किस तरह की मेंटरिंग दी, मतलब उनका इम्पैक्ट क्या रहा?
हम्म। हम्म। Like a big brother only, as I said earlier कि सचिन पाजी के साथ खेले, वीरू मैंने जैसे समझाया वो कि उस टाइम से स्टार्ट हुआ पैसा मिलना 2008 में। उससे पहले इतना पैसा नहीं था इंडियन cricket में एज ए प्लेयर। जो आप आईपीएल में इतने पैसे हैं आपको तीन-तीन करोड़ रुपए एक महीने डेढ़ महीने के मिल रहे हैं, जैसे खेलते हैं बारह पंद्रह बारह पंद्रह ऐसे करके।
हम्म।
It's very important for youngster to understand the business और अंडरस्टैंड द मनी वैल्यू, क्योंकि पहले था नहीं, अब है तो उसकी वैल्यू ज़्यादा है सभी को।
और हर किसी को, हर इंडस्ट्री में।
बिल्कुल, क्योंकि पैसे से पैसा बनाना एक बड़ी कला है, वो सबके अंदर नहीं होती वो, तो उसको जानना बड़ा ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
वो मुझे लगता है कि मैंने सीखा हुआ था। यस,
हम्म। आप बहुत ब्लेस्ड इंसान हो, बहुत ब्लेसिंग्स आप पे।
नहीं, आप सराउंडेड बाय पीपल, वो लोग बहुत अच्छे हैं वो, जैसे मैंने पहले बोला दुआ से ही होगा।
हम्म।
<laughs>
बट इन ब्लेसिंग्स के बारे में कुछ बताइए, मतलब क्या आपको जो आपने कहा ना कि जब आप उठते थे सुबह सुबह तो आपको लगता था कि हाँ आज कुछ होगा, तो मान लो आपने कोई बड़ी इनिंग्स खेल ली, तो उ-, उन, उन मॉर्निंग्स पे आपके दिमाग में क्या चलता था?
हम्म। हम्म।
आप विजुअलाइजेशन करते थे?
नहीं, मैं सोता बड़ा अलग तरीके से था, विजुअलाइजेशन होता था, बट मैं गॉड फीयरिंग था स्टार्टिंग से, क्योंकि मैं ऐसे शहर से था जहाँ मुझे कभी, जब मैं आज सोचता हूँ इतना खेला हूँ, मुझे पता ही नहीं मैं कैसे खेल गया हूँ, क्योंकि सीरियसली मुझे नहीं पता वो।
सीरियसली? आप मिस्टर आईपीएल कैसे बने?
मिस्टर आईपीएल वो मेहनत है सब है, बट वो माँ बाप की दुआएं बहुत है ज़्यादा वो, क्योंकि हर प्लेयर अभी खेल रहा है, बहुत टैलेंटेड लड़के आ रहे हैं वो, और कंस बिल्कुल ऊपर वाले की वजह से ही खेल रहे हैं, वो दुआ फैक्टर है और वो होना ज़रूरी है।
भगवान की भी दुआएं हैं।
वो फिर आपके आसपास बड़े अच्छे लोग होते हैं जो आपको अच्छा गाइड, मुझे कड़वा सुनना पसंद है, जो एक तरीके से मुझे गाइड करे, वो मुझे पता चल जाता है वो ऊपर वाले की ब्लेसिंग कौन किस तरीके से, क्योंकि इसलिए मेरा फोकस, मेरे बड़े लिमिटेड दोस्त हैं, लेकिन खेल मेरा सबसे बड़ा दोस्त था वो उस टाइम पे। मैं, मेरी बुक है बिलीव, आप कभी पढ़ेंगे आप तो उसमें लिखा है मैंने कि किस तरह से छोटे शहर का बच्चा आता है बाहर, बड़े सारे ऑब्स्टेकल्स होती हैं उसकी लाइफ में, but my big brother they really help me कि तू टाटा से नहीं है, तू अंबानी फैमिली से नहीं है, यही तेरा खेल है, यही तुझे पसंद है करना, वो तो करेगा तो तुझे तेरा शौक़ पूरा होगा। उस टाइम वैसे खेला तो मुझे अच्छा लगा वो, फिर एक तरह से मेरी जॉब सी हो गई वो।
पर जब आप जोन में होते थे आप बहुत अच्छे फ्लो में होते थे जब आप बैटिंग कर रहे होते थे, तब आपके दिमाग में क्या चलता था?
बॉल दिखती थी बस उसको पेलना ये दिखता था मुझे।
सिर्फ वो, सिर्फ वो।
सिर्फ वही cricket ही हो, जैसे आप स्विच ऑन हुआ, बटरफ्लाइज आपने लेग स्टंप लिया, आपने बॉल देखा और फिर दे दनादन। मैच खत्म होने के बाद फिर आप पूरा रीड करते हो, यार आज मैंने ये अच्छा किया बट और अच्छा हो सकता था, कल मैं इसको प्रैक्टिस में जाके ठीक करूँगा। और अभी बड़ी टीम से मैच है, पाकिस्तान से मैच है, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, वेस्ट इंडीज़, तो लगता है और अच्छा करना है और अच्छे की एक जिज्ञासा थी अंदर से वो सीखने की। और इतने बेस्ट है मेरे आसपास, चाहे राहुल भाई हो, सचिन पाजी सबसे बड़े example, is very down to earth person. Then you have Virender Sehwag, M S Dhoni, Gautam Gambhir, Yuvraj Singh, Bhajju पा, उसके बाद ज़हीर खान, तो वो ग्रुप, आशीष नेहरा जो हमारे बड़े क्लोज हैं सारे जितने भी सीनियर हैं, तो मुझे लगता है कि वो समझना बड़ा ज़रूरी है, वो मैंने समझा वो।
आपको मार्कस ट्रेस्कॉथिक याद है?
हाँ, हाँ, मेरा फेवरेट प्लेयर था वो।
सेम सेम, बट बहुत पहले, बट उन्होंने आई थिंक अर्ली रिटायरमेंट ली मेंटल हेल्थ इश्यूज की वजह से, एंड ग्लेन मैक्सवेल के साथ भी ये हुआ था।
हाँ। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
But from a cricketer's perspective आप समझा सकते हो कि एग्जैक्टली होता क्या है?
नहीं, बहुत सारा परफॉर्मेंस होता है ऐसे टाइम में, आदमी को लगता है he is feeling low और समथिंग। और नहीं, मैं यूपी से हूँ, वो मेंटल स्ट्रेस नहीं है मुझे वो।
आपके साथ हुआ? <laughs> इन इंडिया में, इंडिया में कम होता है I think.
प्रेशर नहीं है क्योंकि आप डरते हो कि कहीं आप ड्रॉप ना हो जाओ, और आपके दोस्त ऐसे रहते हैं, आप जल्दी जाना चाहते हो घर के, अपने पंटर से मिले, कह रहा बीमार नहीं है, चल थोड़ी चाय शाय या जो भी तुझे करना है एंजॉय करो।
<laughs>
होना ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, आई थिंक जिसको भी होना चाहिए डेफिनेटली आपको you should have your own coach जो आपको बताए, ट्रेस्कोथिक को भी हुआ और आप मैक्सवेल को, बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जो अंदर दबा के रखते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं उनके जहन में होता है कि डरते हैं वो, क्योंकि हमारे अगर घर में बोलेंगे यार मेंटली रिटायर्ड हो गया तो अरे नहीं यार ये वैसा है, तो वो डरते हैं उस चीज़ से।
हम्म।
और खेल हो गया, एजुकेशन हो गया, बहुत सारी चीज़ें आप देखेंगे मेंटली एक फटीक हो जाता है वो।
हम्म।
आप एक जैसी रोज़ चीज़ करते हो तो आपको कम्युनिकेशन बढ़ाना चाहिए वो, बड़े भाई से, छोटे भाई से, बहन से, वाइफ से, पेरेंट्स से, तो बात करना ज़रूरी है क्योंकि वही मेंटल सिकनेस है जब बात नहीं करते हो।
हम्म।
आप नहीं करोगे तो लोगों के मन में चलता रहता है यार ये बात नहीं करता, चिड़चिड़ा सा हो गया, बड़ा शांत रहने लगा है, स्माइल नहीं कर रहा। तो मुझे लगता है कि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप बात करो, उस चीज़ को समझो, और फिर हमारे आसपास लोग होते हैं जो उस चीज़ को समझते हैं, फिर वो अच्छे लिसनर बन जाते हैं। जब आदमी अच्छा लिसनर बनता है तो आपका मन करता है उसको बताने का, और सॉल्यूशन है।
हम्म। हम्म। शायद क्योंकि इंडिया में ज़्यादा बा, बातें करने का कल्चर है, कम्युनिकेशन का कल्चर है, इमोशनल कल्चर है, शायद इसीलिए हम बच जाते हैं मे बी।
बिल्कुल। बिल्कुल सही बोला आपने, बिल्कुल बचते भी हैं। और हमारे आसपास ऐसी अ, बुज़ुर्ग लोग रहते हैं घर में, चाहे वो दादी, नाना, नानी, मामा, सब लोग, वो कहीं ना कहीं ऐसी एक चीज़ बोल देते हैं, आप कहते हो यार मुझे तो कुछ है ही नहीं, फिर आप दोबारा एंजॉय करने लगते हो, उठना, जिम करना, अच्छा दिखना, अच्छा खाना, अच्छा स्माइल करना।
हम्म।
वो तो एक दिन लो रहा है, हर दिन अलग है ना वो।
पर आपको एक सच बात बताऊँ, आई फील, मतलब जितना मैंने ऑब्जर्व किया, मैं, मैं स्टार्टअप्स भी रन करता हूँ और मैं बहुत बहुत सारे यंग लोगों के साथ काम करता हूँ।
हम्म, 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 अरे वाह। तो मुझे बताइएगा कुछ करना होगा आपके साथ तो would love to do it.
हाँ, नहीं नहीं, definitely definitely it would be an honour भाई।
<laughs>
बट uh, मैंने ये नोटिस किया है कि जो शहर के बच्चे होते हैं उनमें ज़्यादा मेंटल हेल्थ इश्यूज होते हैं।
हम्म, हम्म,
And in a way I feel कि यू आर वेरी लकी कि आपको वो थोड़ी सी टाउन, इंडियन टाउन अपब्रिंगिंग मिल गई, not Indian city upbringing.
हम्म, हम्म।
Indian cities में फॉर सम रीजन और ज़्यादा मेंटल हेल्थ इश्यूज हो रहे हैं।
Because their family always busy, though both parents are independent और पर उनकी भी गलती नहीं है क्योंकि एक कंपनी का बड़ा होना मैटर, क्योंकि माँ बाप भी आपके साथ स्कूल में नहीं है, खेल में नहीं है।
हाँ।
मुझे लगा मेरा कम्युनिकेशन ने मुझे बचाया वो, जो मैं फ़ोन करता था पीसीओ से दो रुपये डाल के, उस टाइम फ़ोन थे नहीं हमारे पास, बात करते थे, भैया लाइन पे आते थे, फिर दो रुपये डालते थे, फिर पड़ोसी अंकल आते थे, हाँ आ गए, फिर बात करना, वो भी देखना इतना पैसा खर्च होगा, इतना नहीं करना है वो। तो कम्युनिकेशन बहुत ज़रूरी है हमारे खेल में कम्युनिकेशन से ही बड़ा प्लेयर बनता है वो।
आप आप कभी रोते थे ड्यूरिंग योर करियर?
नहीं नहीं, हंसाता था लोगों को।
बिल्कुल नहीं। हाँ, पर कभी आपके अंदर ऐसे सैडनेस जमा हो जाता था?
<laughs> नहीं, इंजरी के टाइम हुआ मेरा, जब मैं वो बताता नहीं था घर में, मम्मी को भी नहीं बताया था मैं नी का ऑपरेशन हुआ है, क्योंकि मैं क्रचेस पे था चार महीने वो। तो बड़ा मैटर हो जाता है उस टाइम पे कि पैसे नहीं यार, रोज़ का तीस हज़ार रुपये खर्चा होगा। तो मुझे लगा नहीं यार ये तो कुछ करना पड़ेगा, फिट होना था पहले तो, जो भी जितने भी रिसोर्सेज थे वो। तो वैसे धीरे धीरे चीज़ हुई, फिर लगा कि नहीं चलो मेहनत करेंगे, बट अंदर से था वो कि स्ट्रांग रहना है, वो ऐसे नहीं मिलेगी चीज़ें, आपको घुसना पड़ेगा, ताला तोड़ना पड़ेगा, दरवाज़ा तभी खुलेगा।
हम्म क्रेजी।
<laughs>
um, पता है um, मैं आजकल I mean not for me मैं मीडिया इंडस्ट्री में भी हूँ टेक्निकली और लोग एज के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं मीडिया इंडस्ट्री में कि यार uh, मैं मैं एज हैज़ गॉन, मैं बूढ़ा हो रहा हूँ, बूढ़ी हो रही हूँ, ये चैट और बहुत ज़्यादा रहता है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
और इसकी वजह से मैं खुद की भी बॉडी नोटिस करने लगा। मतलब मैं मैं जिम करता हूँ, थोड़ा सा फुटबॉल खेल लेता हूँ, एंड I सी कि जो एनर्जी मैं पहले जिम में डाल पाता था या फुटबॉल में डाल पाता था, you obviously can't put the same, and this is an outcome of age.
हम्म। अरे वाह। हम्म। hmm. हम्म।
पर जब आप एक एथलीट होते हो और आपकी आपका करियर, आपकी अर्निंग्स आपके बॉडी पर डिपेंडेंट होती है, तो वो एजिंग का एक्सपीरियंस क्या होता है?
हम्म। हम्म। मैं मेंटली बड़ा स्ट्रांग था वो, कि मेंटली आप जब रहोगे ना तभी आप सुबह उठ के जिम जा सकते हो, आप खाने पे कंट्रोल कर सकते हो, या फिर वो देसी डाइट थी, मैं कोई मैंने कोई प्रोटीन नहीं खाया, कुछ ना वीगन, कुछ नहीं हो, देसी घी, अपना दूध, मट्ठा, वो ऐसा वाला वो अभी मैं वैसे ही करता हूँ।
क्या थी, क्या था आपका डाइट
थोड़ा फैट ज़रूरी है वो बॉडी में, ऐसा ज़रूरी मुझे लगता है कि जो हमारे ग्रास रूट्स हैं, वो मम्मी जब आती हैं घर से घी लेके आती हैं, सास आती हैं वो बहुत घी लेके आती हैं, मिठाई भी आती है वो देसी घी वाली, तो मैं नहीं छोड़ सकता, वो मेरा बचपन का प्यार है वो।
पावर के लिए? हम्म।
जब एक टाइम आता है आप खेलते हो उस टाइम पे कंट्रोल किया है, बट मुझे लगता है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, उस मुझे बड़ा पसंद है वो घर का खाना खाना। I am also a chef, मैं खुद खाना बनाता हूँ घर पे, हांडी चूल्हे वाला वो, वो बच्चों के साथ जो लॉकडाउन में था मैं बड़ा एंजॉय किया कि होटल में रह रह के, I know you must have felt it कि वो वही बेड, वही तकिया, होटल का खाना, वो सब उस टाइम पे ऑप्शन नहीं था, अब ऑप्शन है वो बना के खाना दोस्तों के साथ, तो मुझे बड़ा देसी रहना बड़ा पसंद है वो, I really like it.
<laughs> पता है इस पॉडकास्ट पे हम अलग-अलग लोगों से बात करते हैं, मतलब बहुत सारे एक्टर से बात की है, एथलीट से बात करी है, पर the podcast I enjoy the most army podcast, military podcast, और आपसे भी बात करके डेफिनेटली वो मिलिट्री वाली फील आ रही है।
हम्म। हम्म। hmm, हम्म।
uh, हाँ,
हम्म, my dad used to work in army, वो थे उधर रैनावाड़ी उधर, फिर हम, मेरी पैदाइश यूपी में, मेरी मम्मी हिमाचल से हैं, तो मेरे काफ़ी आर्मी फ्रेंड्स हैं वो। मेरा भी सपना था कि मैं आर्मी ही ज्वाइन करूँ, बट वो ज़्यादा बड़े देश की सेवा करते हैं, हम तो सिर्फ एंटरटेन करते हैं वो, और उनको काफ़ी सैल्यूट है वो।
नहीं भी आप भी देश की सेवा कर रहे हो I feel कि
करें, लेकिन वो वो डू और डाई है उधर वो, तो उधर उनको बहुत रिस्पेक्ट है वो।
हम्म। लाइफ में सबसे बेस्ट एडवाइस क्या मिली आपको फ्रॉम एनीबॉडी?
मेरी मम्मी बोलती है कि अ, हमेशा खुश रहो और सबका भला करो, मतलब इस तरीके से कि किसी नाल मंगना नहीं, किसी नाल हाथ फैलाने नहीं, जिन्ना दे सकते हो दो, रब दी मेहर सब है उधर।
हम्म।
वो बोलती रहती हैं अभी भी वो, तो मैं पहले जय माता दी बोलता हूँ उनको, फिर उनका डायलॉग स्टार्ट हो जाता है।
<laughs>
तो माँ बाप का आशीर्वाद बहुत ज़रूरी है वो।
अपने मतलब बहुत सारे क्रिकेटर्स होते हैं देश में, बहुत लोगों को टॉप इलेवन में ब्रेक करना है, बट हर किसी को अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती।
हम्म।
आपको अपॉर्चुनिटी भी मिली, आपने परफॉर्म भी किया, आप बहुत ज़्यादा रिस्पेक्टेड क्रिकेटर हो, रिस्पेक्ट हासिल किया आपने देश भर, मतलब from the cricket world plus from fans.
हम्म। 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 hmm. हम्म।
लोग आपसे बहुत प्यार करते हैं, like everyone remember Suresh Raina very fondly.
हम्म।
तो जब आप ये सब स्कैन करते हो, आपको क्या फील होता है अंदर?
हम्म। मतलब प्राउड फील होता है डेफिनेटली, और अच्छा लगता है कि जिनके बीच से आया उन्होंने प्यार मुझे दिया और देश के लिए खेले, जैसे आपने बोला वो, तो खुशी लगती है वो। और मुझे लगता है कि हर इंसान को प्यार मिलना चाहिए वो। और जब को आप एक्स्ट्रा देश के लिए खेलते हो या कुछ करते हो तो फैंस बहुत ज़रूरी हैं, वो फैंस ने बहुत सपोर्ट किया है वो। वो cricket ऐसा ही है इंडिया में वो, इसलिए वो जो प्रोसेस है ना, जितना सिंपल रखोगे उतना एंजॉय करोगे।
आ, क्या क्या फील हुआ है इस कॉन्वर्सेशन के थ्रू?
नहीं, मज़ा आया वो, ऐसा लगा कि काफ़ी दिनों के बाद किसी दोस्त से बात करी है वो।
आगे क्या करना चाहते हो अभी?
अभी तो मैं, मेरा एक दो कमिटमेंट है वो करेंगे। मेरे बेटे का स्कूल स्टार्ट हो गया है, फिर थोड़ा गर्मी कम होगी, फिर समर वेकेशन आएंगे, फिर एंजॉय करेंगे। बहुत सारे इनिशिएटिव हैं अभी, जैसे मैंने Sahicoin में किया है, ऐसे सोच रहा हूँ दो चार और ऐसे स्टार्टअप बिजनेस करूँ, और बिजनेस अभी मातेगा, उसमें भी हम काम कर रहे हैं। तो धीरे धीरे प्लान करेंगे कि कुछ अच्छा सेटअप हो। और जैसे आपने बोला कि जैसे एनबीए के जो प्लेयर्स रहते हैं उनके साथ एक ऐसी फर्म बन रही है जो उनका पैसे लुक आफ्टर करें। I hope कि ऐसा इंडिया के प्लेयरों के साथ ना हो। Luckily we are a richest board और हमारे प्लेयरों को इतना मिलता है, तो they should also be wise, invest करें ऐसी जगह पे जहाँ पे उनको वापस अच्छा पैसा मिले, then उनका फ्यूचर अच्छा, क्योंकि स्पोर्ट्समैन का फ्यूचर तीस पैंतीस साल, unless you are a Sachin Tendulkar, जो चालीस साल तक भी आप अच्छी फॉर्म अच्छी फिटनेस बना के रखो। अभी क्या मैचेस बहुत ज़्यादा हैं, कमिटमेंट बहुत ज़्यादा हैं और इतना डिजिटली वर्ल्ड है, तो जितना ऑफ द फील्ड उनको अच्छा दिखना है, ऑन द फील्ड तो अच्छा दिखना ही है, परफॉर्मेंस करना है, ऑफ द फील्ड में उन पर काफ़ी प्रेशर है। तो ये वाली जो जनरेशन है, I think they they must be doing so hard work.
हम्म।
तो जैसा जितना बना सकते हो, जितना अच्छा खेल सकते हो, उस स्पैन तो चौंतीस पैंतीस साल ही है वो, तो बड़ा मैटर करता है कि अच्छी जगह इन्वेस्ट करो और अच्छा उसका रिजल्ट पाओ।
आप रॉनी स्क्रू वाला को जानते हो? एक आ, मतलब एंटरप्रेन्योर है, इंडियन एंटरप्रेन्योर है, आ, बहुत सारी बॉलीवुड फिल्में भी प्रोड्यूस की है उन्होंने।
मैंने सुना है नाम, जी जी जी। अच्छा।
तो आ, वो मेरे एक अर्ली गेस्ट थे इस podcast में, और उनसे मैंने ये सीखा कि आज की दुनिया में you have to be a life long learner.
अच्छा। हम्म।
मतलब आप आप जो भी कर रहे हो, मतलब अगर मान लो आपने आर्मी से भी रिटायरमेंट ले ली, उसके बाद भी सीखना बहुत ज़रूरी होता है आज की दुनिया में।
हम्म, बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल जी, सही बात है।
तो उसी पर्सपेक्टिव से आ, आप क्या सीख रहे हो अभी?
बिल्कुल सीखना ज़रूरी है एवरीडे। नहीं, मुझे सीखना है हुआ है every day I have to be up. मैं बच्चों से क्या सीख सकता हूँ, उनकी मासूमियत के क्या वो पूछ रहे हैं, जैसे बिज़नेस में क्या सीख सकते हो आप। दो तीन साल आपको पैसा नहीं बना सकते आप, तो आपको बिज़नेस में टाइम लगता है, बट एक ट्रस्ट बनाना ज़रूरी है ऑफिस एनवायरनमेंट में। It has to be very professional. और आप जिस जितने एम्प्लॉयज़ हैं आपके, कि कैसे कम्युनिकेशन बेटर कर सकते हो, कैसे आप उनसे सीख सकते हो as a customer, as a as a CEO of the company. I would say कि सीखने को बहुत सारी चीज़ें, फिर क्या इनपुट्स दे सकते हो, क्योंकि I been to lot of places, तो मुझे पूरा एक्सपीरियंस है डिफरेंट फूड का, डिफरेंट वेदर का, डिफरेंट कंट्रीज़ का। तो इतने पंद्रह बीस साल ट्रैवल किया है, तो मुझे लगता है बड़ा मैटर करता है जब कोई सामने से कुछ आप ऑफ़र करते हो किसी को, सीखते हो उससे। तो communication is the key. I think it it will be life longer.
आप थोड़े मेंटरिंग जोन में चले जा रहे हो, it's a good thing.
hmm. अच्छा, मुझे नहीं पता।
आप कोचिंग डेफिनेटली कर सकते हो, not cricket coaching, पर आप डेफिनेटली अलग अलग डोमेन्स में कोचिंग कर सकते हो।
हम्म। अच्छा, पता नहीं, अभी तो मैं लग रहा है मुझे आपसे मज़ा आ रहा है बात करें तो सब ऐसे निकलते आ जा रहा है।
एटलीस्ट वो मुझे फील हो रहा है आपसे बातें करके। नहीं नहीं, I am I am glad भाई। पर आई uh, देखो, podcast करने के बाद मैं लोगों के दिमाग के अंदर घुसता हूँ और सब कुछ देख लेता हूँ।
<laughs>
I don't feel honestly, I don't feel आपने पूरी तरह से ओपन किया, दैट्स फाइन, आई अंडरस्टैंड.
hmm.
शायद जब अगली बार आपसे बात करूंगा आप और भी ज़्यादा ओपन अप करोगे।
मैं कपड़े खोल दूंगा।
<laughs> नहीं भाई, ठीक है, I I get I get it.
नहीं, नहीं।
ये देखो, ये ऑनेस्ट कॉन्वर्सेशन है। I wish कि आपने और भी ओपन किया होता, बट I appreciate it से बात कर रहा हूँ।
नहीं, बट I really enjoyed जो बातचीत है, बड़ा हटके इंटरव्यू था ये, और आप इतने मुझे अच्छा लगा जिस तरह से आप बात कर रहे हो, क्योंकि बात नहीं करते ऐसे इंटरव्यू भी होते नहीं हो।
आप खुद के बारे में जानना चाहोगे as compare to my 299 other guest?
हाँ, जान लेंगे बिल्कुल। <laughs> बताइए।
I feel कि आप में बहुत ज़्यादा अच्छी वो पॉजिटिव अग्रेशन है, वो बहुत कम लोगों में होती है।
अरे वाह, Thank you.
और इस तरह की पॉजिटिव अग्रेशन मैंने एथलीट्स में देखी है, बट आर्मी मैन में बहुत ज़्यादा होती है।
हम्म। अरे वाह।
और बहुत सारे आर्मी आर्मी मैन इस शो पर आए। मेजर जेकब आप जानते हो? मेजर विवेक, तो वो शायद मेरे आज तक के सबसे बेस्ट podcast है।
जी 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 हाँ। अरे वाह।
एंड uh, आप में और उनमें बहुत अजीब तरह का एक पैरेलल दिखता है मुझे, uh, और वो यही पॉजिटिव अग्रेशन, चैनलाइज अग्रेशन, और वो पूरे एक मेंटरिंग के जोन में घुस चुके हैं, जहाँ वो I know कि आपको भी सोशल वर्क करना है, आपके दिल में वो विश है, and your your the kind of person जो आपको आपको पैसे अच्छे लगते हैं but in order to give.
अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा। हम्म। हम्म। hmm. नहीं, वो बिल्कुल, वो गिविंग होना बहुत ज़रूरी है वो, क्योंकि म- जैसे आपने बोला कि सोसाइटी के लिए करना है, बट ऐसे करना है कि उनको लाभ मिले वो, कि बहुत सारी हो।
तो शायद ये आपकी मम्मी की वजह से।
मम्मी हैं बिल्कुल, पापा ने बड़े अच्छे वो एक एक अच्छी एक वो दी है हमें, एक अच्छी से तालीम हासिल मिली उनसे। वो वो भी आर्मी में थे, सिंपल थे वो। शाम को वीकेंड में बच्चों का टाइम स्पेंड करना, और अभी बच्चों का वो मोड है उनके साथ टाइम स्पेंड करना। इतने साल खेलने के बाद उनके साथ जाते हैं, स्कूल छोड़ते हैं, जैसे करते हैं, इंजॉय करते हैं। वो टाइम कभी मैंने नहीं किया एक्चुअली वो, कि मैं जब छोटा था तब से बोर्डिंग स्कूल में था वो। तो ये रीज़न था कि जल्दी रिटायरमेंट लेके फैमिली का टाइम स्पेंड करना, बच्चों को देखना, क्योंकि एक बार बच्चे बड़े हो गए फिर फिर मुश्किल हो जाता है वो। कल को उनको भी हॉस्टल में जाना हो, किसी को बेटी को पढ़ाई करने जाना हो, तो उससे पहले इतना स्ट्रॉन्ग कर दिया जाए उनको, तो सारे जितने भी बाहर जितनी भी उनको परेशानी वो झेलनी ना पड़े। घर का माहौल स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है।
शायद इसलिए आपको इतनी परेशानियों का सामना करना पड़ा बचपन में, so that you understand it.
बिल्कुल, वो सभी ने किया जो मेरे बैच के थे, जो दूसरे स्पोर्ट्स के थे, चाहे सॉकर हो, टेनिस हो, टेबल टेनिस हो, फुटबॉल अपना ये हॉकी भी था उधर वो। तो देखते हैं, वो बात करते हैं तो वही बोलते हैं, यार तूने बहुत अच्छा किया देश के लिए। दोस्त के ग्रुप बने हुए सारे वो, तो अच्छा लगता है वो, क्योंकि सबको वो मौका मिलता है, वो ऊपर वाले की दुआ से ही मिलता है वो।
नहीं भाई, आई होप कि आप बहुत सारे लोगों को मेंटर करें। बहुत सारी चीज़ें कहनी है आपको।
हम्म, हम्म।
Firstly thank you for this conversation.
नहीं नहीं, I really enjoy talking to you.
नहीं सेम भाई, but more than thank you for saving so many runs for India, thank you for making so many runs for India.
<laughs> Thank you so much.
And आपको देख के ना, जब आप बैटिंग करते थे, जब आप जोन में होते थे, बहुत मज़ा आता था।
अरे वाह!
लाइक आप बहुत स्टाइलिशली खेलते थे एंड जेन्युइनली लाइक देखो मैं मैं बहुत इमोशनल इंसान हूँ और इस podcast पर जब मैं खुल के ऐसी बातें करता हूँ ना, लोग लोग मानते हैं कि I am fan boying too much, but कुछ कुछ लोगों के साथ
<laughs> नहीं नहीं नहीं, वो दिल दिख जाता है, आप दिल से बात कर रहे हैं।
बहुत मज़ा आया आपको लाइक बैटिंग करते हुए देख एंड एंड जस्ट वही जो मैंने पहले कहा कि आप बहुत पॉजिटिव एनर्जी लाते थे टीम के एनवायरनमेंट में।
हाँ। हम्म।
uh, जब आपके ऊपर रिसर्च कर रहे थे इस podcast के लिए तो मैंने I spoke to my boys, I spoke to my team, and everyone said the same thing कि वो जिस तरह की एनर्जी लाते थे टीम में, no one ever brought that energy.
हम्म। hmm. हम्म।
आप हर बॉलर के साथ uh, मतलब हर डिलीवरी के बाद बात करते थे लोगों से। It says a lot about you as a man.
hmm. Hmm.
And I feel कि जब कोई भी इंसान अपने लाइफ के एंड तक पहुंचता है, people remember the character, not the achievements.
बिल्कुल, Absolutely सही बोला आपने।
तो भाई जस्ट मतलब maybe this is as your younger brother I am saying one thing, but I would love to see you mentoring more people. I feel कि आप
I'll do it definitely. We'll do some sort of session very soon. We'll talk, कहीं कुछ करते हैं ऐसी fun element.
नहीं भाई, for sure.
I'll take you to good places, वहाँ पे बैठेंगे आप और मैं चलेंगे उधर। अच्छा लगा कि मुझे बड़े सालों बाद कोई ऐसा मिला जिससे दिल की बातें कर सकते हैं। To be to be very honest with you.
I feel कि हर podcast मेरी लाइफ में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट लाता है।
हम्म।
The impact this one brought is toughness.
अरे वाह,
Like आपसे मैंने toughness सीखी।
अरे lovely. You should be yourself. काम अच्छा है, टचवुड अच्छा करो, लेकिन just give yourself bit of time. जो भी आपको अच्छा लगता है, जो आपको लगता है सिंगिंग अच्छी लगती है, किसी से बात करना अच्छा लगता है, और ये ईजी है आपके लिए वो। आप इधर सिर्फ ऐसे ही करना है, वो कभी आएगा ही नहीं वो।
नहीं,
ऐसी ऐसी पॉजिटिविटी है आपके अंदर।
थैंक यू, थैंक यू भाई, just genuinely I appreciate
Thank you so much, lovely talking to you brother.
everything Raina भाई, seriously thank you भाई।
Thank you, thank you.
तो दोस्तों ये था आज का एपिसोड। जैसे कि रिकॉर्डिंग में मैंने कहा, I am going through some stuff in my professional life, बहुत ज़्यादा प्रेशर फेस कर रहा हूँ अलग अलग सिचुएशंस की वजह से, एंड दैट्स ओके। मुझे पता है कि ये फेज़ भी चला जाएगा।
What last is your toughness. And I feel कि मैं मेंटली टफ इंसान हूँ, पर suresh raina से बात करके आई फील कि मुझे एक मेंटल टफनेस बूस्ट मिल गया कि इनका दिमाग, इनका दिल, इनकी मेंटल हेल्थ, इनकी फिजिकल स्ट्रेंथ इतनी ज़्यादा मजबूत है। हर podcast से मैं कुछ ना कुछ गेन करता हूँ, कुछ ना कुछ घर लेके जाता हूँ, और इस podcast से मैंने मजबूती गेन करी, दिमाग की, बॉडी की और ओवरऑल लाइफ की मजबूती is the word I would like to use for Suresh Raina भाई। raina भाई, अगर आप ये वीडियो को देख रहे हो, थैंक यू। इंस्पिरेशन मिली आपसे, मजबूती मिली आपसे, एंड आई होप कि आप इस शो पर लौट के आएंगे। Thank you, thank you all for watching. मुझे ये जानना है आपसे कि आपको और कौन से क्रिकेटर्स को the ranveer show हिंदी पर देखना है, बताइए, और इस podcast को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।